इस वक्त ये अपने आप में एक रहस्य से कम नहीं था जिसका मतलब ये हुआ कि हुटी ने इस ड्रोन के बारे में कोई जानकारी नहीं दी थी हाला कि हुटी ने जिस वक्त ये हमला किया था उस वक्त उसने ये जरूर बताया था कि तैल अविव पर हमले में जाफा ड्रोन यानी याफा ड्रोन का इस्तिमाल किया गया है और उसने जाफा यानी कबजे वाले फिलिस्तीन जिसे आज तेल अविव के नाम से जाना जाता है उस पर बहुत बड़ा अटेक किया था लेकिन अब हुती ने इस ड्रोन के रहसे से पूरी तरह से परदा हटा दिया है हुती की सैने मीडिया ने इस ड्रोन की लाँचिंग और एक्जिबीशन का एक वीडियो जारी किया है जिसमें इस याफा ड्रोन की खास्यतों को बताया गया है हुती का कहना है कि ये ड्रोन पूरी तरह से स्वदेशी है ये एक लंबी दूरी वाला ड्रोन है इस ड्रोन का इस्तिमाल कई उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है साथ ही इस ड्रोन को उच्च विस फोटक हत्यारों से लैस किया जा सकता है और ये रेडार और एयर डिफेंस सिस्टम को चकमा दे सकता है पूती का कहना है कि ये ड्रोन बेहद ही विद्ध्धवनसक है ये एक एडवांस ड्रोन है और तक्नीकी रूप से कई एहम चमताएं हैं पूती का ये भी कहना है कि इस ड्रोन का इस्तिमाल पहली बार 19 जुलाई 2024 को तैल अवेव यानि याफा पर हमले के लिए किया गया था उस वक इस ड्रोन ने सीधा हमला किया जिसमें एक इसराइली सेकलर की मौत हो गई थी जबकि कई घायल हुए थे और इस हमले के बाद ही इसराइल ने यमन के होदेदा शहर में बने तेल डीपो पर कई एरस्ट्राइक की थी जिनमें भयानक धमाके हुए थे और कई लोगों की मौत भी हो गई थी तेल अविव पर हमले के बाद हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल यायासारी ने तुरंत तेल अविव को एक असुरक्षित इलाका घोशित किया था और इसे हूती के हमलों का वैंद टार्गेट भी बताया था और यायासारी ने ये भी कहा था कि हम इसराइल के भीतर एहम टार्गेट्स पर हमला करने से बिलकुल भी नहीं हिचकेंगे और तो और यायासारी ने ये भी कहा था कि यमन के लोग एक लंबी जंग के लिए तैयार हो रहे हैं जो इसराइल द्वारच शेडी गई है वहीं याफा ड्रोन को लेकार हूती के नेता सैयद अब्दुलमलिकल हूती ने कहा था कि एक एडवांस ड्रोन है जो महतुपूर्ण रणनीतिक और तक्नीकी शम्ताओं से लैस है ये लॉंग रेंज और बेहद ही विद्वन सक ताकत से लैस है अब्दुलमलिकल हूती ने ये भी कहा था कि इस ड्रोन द्वारा इसराइल के काफी भीतर हमला करना एक नया और महतुपूर्ण बदलाव है इससे इसराइल में काफी परिशानी हुई है और बाहरी ताकतों की एक मिसाल भी कायम हुई है अब्दुलमलिकल हुती ने अपने बयान में ये तक कह दिया था कि याफ़ा पर हमला करना इसराइल के लिए मानसिक रूप से एक बहुत बड़ा जटका है यहां तक कि इसराइली ने तरतुने भी इस बात को माना है हाला कि जिस ड्रोन से ये हमला किया गया था जिनमें ये कहा गया था कि इस ड्रोन को किसी अन्य देश या पक्ष ने बनाया है झाल झाल